हेलो गाइज वेलकम तो आर यूट्यूब चैनल तो इस वीडियो के अंदर हम डिसकस करेंगे क्लास एट का चेप्टर 2 लिनियर एक्वेशन इन वन वेरिबल जिसकी एकक्साइस 2.2 का क्वेशन नम्बर 10 question number 10 है हमारा the number of boys and girls in a class are in the ratio 7 ratio 5 the number of boys is eight more than the number of girls what is the total class strength आपको total class strength निकालनी class की strength निकालनी आपको और number of boys और number of girls का ratios दियावा है 7 ratio 5 और एक आपको थोड़ा सा hint दियावा है the number of boys is eight more than the number of girls ठीक है तो guys जहां पर आप एक गलती मत करियेगा जितने भी हम questions कर रहें ratio वाले और मैंने भी आपको बताया था कि जहां पर ratio दिख जाए वहां पर आप क्या कर लो इनका common ratio ले लो अगर वो गलती आप करोगे यहां पर common ratio वाली तो आपका questions all नहीं होगा सबसे पहली बात दुए अब आपको होगे कैसे पता चलेगा सर कि कहां पर हमार को common ratio लेना है कहां पर नहीं लेना है तो यहां पर देखे प्रिवेस जितने भी question करें आपने ratio वाले वहां पर ऐसा हिंट नहीं दियावा था समझ रहो बात वहां पर या तो some दियावा था या कुछ दियावा था ऐसा हिंट नहीं दियावा था जो यह हिंट दियावा है इसको ध्यान से पढ़िए the number of boys is eight more than the number of girls यह जो हिंट है यह बहुत एक अलग हिंट है अलग हिंट कैसे है कि हम इससे निकालेंगे question को जो let करें अपन common ratio लेकर नहीं करेंगे यह बात ध्यान रखिएगा clear है बात yes or no जल्दी से समझ जाओ समझ रहे हो आप है ना तो समझने की कोशिश करिएगा कि जहाँ पर ratio आगया ऐसा नहीं कि भाई या 7 ratio 5 आगया तो इसको 7x और 5x रख लेंगे बहुत बच्चों से गलती होती है इस question के अंदर तो ध्यान रखिएगा ऐसा अपने को नहीं करना है strategy अलग है इस question की तो मैं आपको करवाता हूँ किस type से इस question को solve करेंगे तो देखिए यहाँ पर the number of boys जो hint दे रखा है इससे ही अपन question को solve करेंगे यहाँ आपको बता रखा है इसने कि जो number of boys है ना वो 8 more than the number of girls है ठीक है मैंने का ठीक है तो हम इससे ही question को लेंगे हम तो let अब बताईए आप किसको ले number of boys को x माने या number of girls को माने बताईए तो हम किसको मानते है number of girls को मानेंगे क्योंकि हमार को क्या दिया है the number of boys is वालब जो boys थे ना वो 8 more than the number of girls थे तो हम क्या करेंगे let the number of girls मान लेंगे हम let the number of girls be x then number of boys will be कितने the number of boys 8 more than number of girls तो क्या अतने हो जाएंगे x plus 8 हो जाएंगे clear है number of boys कितने हो गए हमारे x plus 8 हो गए समझ रहो ना बात को अब देखो यहाँ पर अब question में क्या क्या अब समझो देखो इतना आपन ने clear कर लिया अब देखो the number of boys and girls in a class are in the ratio 7 ratio 5 ठीक है अब यहाँ से start होगा शुरू खेल according to question क्या लिखा हमने according to question अब चल रहे हैं हम कोई दिक्कत नहीं है अब जो 7 ratio 5 है अब मैं आपको थोड़ी सी चीज बताता हूँ देखो अगर मैं 7 ratio 5 है क्या इस 7 ratio 5 को मैं 7 upon 5 लिख सकता हूँ आप कहोगे जी हाँ सर लिख सकते हो ठीक है ratio का सही मतलब भी divide होता है यह बात ध्यान रखना अगर मैं ऐसा लिख रहा हूँ नो 1 ratio 2 इसका मतलब यह भी है कि 1 upon 2 अगर मैं आपको बोलता हूँ 3 upon 4 तो आप 3 upon 4 को ऐसे भी लिख सकते हो 3 ratio 4 समझ रहे हो तो ratio और division यह क्या होता है हमारा same होता है इस बात को ध्यान रखिएगा clear है बात अब देखिए यहां पर जो 7 ratio 5 लिखाओ है यह तरह से 7 upon 5 के form में लिखाओ है तो यहां पर जो लिखाओ है number of boys and number of girls का ratio दियाओ है तो हम लिखेंगे number of boys ठीक है divided by ratio दियाओ है या divide में लिखो बात यह कि number of girls ठीक है अब number of boys बताइए number of boys कितने थे 7 तो मैंने लिख दिया यह 7 ratio में है यह दियाँ रखना number value नहीं है यह ratio इसलिए तो लिख रहा हूँ मैं divide में और number of girls कितना है 5 है तो 7 upon 5 लिख दिया मैंने कोई दिक्कत नहीं है अब बताइए मुझे 7 upon 5 मैंने यहाँ पर लिख दिया अब बताइए number of boys जो थे वो कितने थे तो यहाँ पर देखे यहाँ पर number of boys थे एक्स प्लस एट तो ratio कि यहाँ पर लिखेंगे x प्लस एट यह देखें मैंने लिख दिया number of boys उपर थे तो x प्लस एट number of girls कितनी थी number of girls ratio में तो 5 थी और वैसे number of girls कितनी थी हमारी value में x थी number of boys ratio में 7 थे और वैसे number of boys कैसे थे value में x plus 8 थे clear है बस अब आप اس equation को solve कर लो ये equation आपको solve करनी आनी चाहिए कैसे करोगा this equation को solve बताए क्या करोगी this question को solve यहाँ पर जब भी is type equation आ जाती है यहाँ पर numerator denominator, यहाँ पर Unbelievable. क्या कर दिया, करो यहाँ पर Cross Multiply कर दियाँ देखिय, यहाँ पर 7 को into करेंगे X से, तो यह हो जाएगा हमारा 7X, और यहाँ पर 5 को into करेंगे X plus 8 से. यह हम कर लेते हैं. ठीक है? तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा 7x और 5 को into करेंगे x से तो 5x और 5 को into करेंगे 8 से तो 40 clear है बात चलिए आगे बढ़ते हैं तो 7x अब variable variable मैंने आपको बता रखा है क्या करते है variable को एक तरफ रखते हैं और value को एक तरफ तो देखिए यहाँ पर 7x है मैंने का ठीक है यह 7x है अब यह देखिए इक्वल के 5x इधर है RHS साइड में 5x को आल ले जाते हैं left hand side में क्योंकि variable से variable soul होगा ना तो variable को एक तरफ रखना है तो 5x को अब transpose करके हम left hand side में ले जा रहे है देखिए यहाँ पर 5x किसका है plus का है तो transpose होगा तो minus को हो जाएगा ठीक है हो गया है is equals to यहाँ पर 40 है ठीक है अब आगे बढ़ते 7x minus 5x अगर करेंगे तो क्या आएगा हमारा 2x आएगा और यहाँ पर हमारा है 40 अब 2x अब आपको पता है क्या करेंगे 2x is equals to 40 x की value निकालनी है तो 2 की relationship x के साथ में क्या है multiplication की तो 2 अगर right hand side में जाएगा तो divide में convert हो जागा इसकी value आगए हमारी 20 तो x की value हमारी find हो चुकी है x की value जो आईए है वो हमारी कितनी आईए 20 आईए अब हमें निकालना क्या है हमें निकालना है total class strength सबसे पहली बात तो तो total class strength हमारी जो बनेगी मुझे बता ही है कैसे बनती है total class strength अगर आपकी class में boys भी हो और girls भी है तो आप कैसे अपनी class की strength निकालोगे क्या आप only girls को ही गिनोगे या only boys को ही गिनोगे आप कहोगे नहीं दोनों को गिनेंगे ठीक है तो total class strength निकलेगी हमारी number of girls plus number of boys clear है बात number of girls equation के form में क्या थी हमारी x थी और number of boys equation के form में हमारे x प्लस 8 थे x की value अब हम निकाल चुके है तो x की value कितनी आगई हमारी 20 आगई put कर लेते है value और यहाँ पर x की value 20 प्लस 8 ठीक है तो यहाँ पर देखे 20 प्लस यहाँ पर 20 प्लस 8 28 then हमारा 20 प्लस 28 कितना आगया 48 तो total class की strength केतनी थी हमारी 48 केतनी थी 48 clear है बात तो total class की strength हमारी कितनी निकली है 48 इसने class की strength पूछे ना अपने से class की strength हम बता देंगे 48 what is the total class strength तो total number of girls and number of boys को हमने add कर दिया तो total class strength जो answer है यह हमारा होगा 48 और अगर number of girls पूछता है तो number of girls हम बता देतें कितना 20 और number of boys पूछता तो number of boys बता देतें 28 clear है तो question कुछ भी पूछ सकता है number of girls भी पूछ सकता है number of boys भी पूछ सकता है कोई भी question पूछेगा आप easily आप बता दोगे clear है तो मैं मानूँ आपको समझ में आया है अच्छे से ठीक है तो मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि आपको यार बहुत अच्छे से समझा हूँ मैं बिल्कुल easy way होता ना बिल्कुल easy way सबसे easy वो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको ठीक है तो अगर वीडियो पसंद आएए तो please like कीजिए share कीजिए और channel को जरूर subscribe कर लीजेगा और bell icon को जरूर प्रेस कर लीजेगा जिससे की upcoming videos की notification आपको time to time मिलते रहे thank you so much